Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सात भारतीय समेत एक Pakistani YouTube channel को किया गया बैन। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने कड़ा कदम उठाते हुए सात भारतीय और एक Pakistani YouTube न्यूज चैनल को IT नियम 2021 के तहत बैन किया है। ब्लॉक किए गए यूट्यूब चैनलों के 114 करोड़ से अधिक व्यूज और पिचासी लाख तिहत्तर हजार सब्सक्राइबर थे। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने बताया कि ब्लॉक हुए यूट्यूब चैनलों द्वारा फेक और भारत विरोधी सामग्री फैलाई जा रही थी। मध्य प्रदेश में यात्री बसों के पंजीयन कर में सात प्रतिशत छूट। यात्री सुविधाओं को बढ़ाने एवं वाहन मालिकों को राहत देने के लिए राज्य सरकार यात्री बसों, मालवाहक वाहनों के पंजीयन कर में छह से सात प्रतिशत की छूट देने जा रही है। परिवहन विभाग की समीक्षा बैठक में बुधवार को विभाग के मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने इसके संकेत दिए हैं। वहीं नेशनल परमिट पर संचालित बसों से भी प्रति सीट सात सौ के स्थान पर दो सौ रूपए प्रति माह कर लिया जाएगा। विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए 31 अगस्त तक दिया मौका। रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय ने छात्रों को प्रवेश के लिए फिर मौका दिया है। प्रशासन ने इकतीस अगस्त तक विश्वविद्यालय में प्रवेश प्रारंभ कर दिया है। प्रवेश समिति की बैठक में यह निर्णय हुआ। कुलपति प्रोफेसर कपिल देव मिश्रा और कुल सचिव डॉक्टर ब्रजेश सिंह की उपस्थिति में यह बैठक हुई, जिसमें तय हुआ कि रिक्त सीट वाले पाठ्यक्रमों में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ की जाए। सरकार की इस योजना से युवाओं को मिलेगा स्वरोजगार। प्रदेश में युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ने के लिए शिवराज सरकार बड़ा कदम उठाने जा रही है। अब उचित मूल्य की राशन दुकानों तक खाद्यान्न पहुंचाने का काम युवाओं को सौंपा जाएगा। इसके लिए युवा अनुदान योजना तैयार की गई है। सरकार कलेक्टरों के माध्यम से युवाओं को चिन्हित करके उन्हें बैंकों से अपनी गारंटी पर वाहन ऋण दिलाएगी। इन वाहनों के जरिए युवा राज्य नागरिक आपूर्ति निगम के भंडार गृह से खाद्यान्न लेकर राशन दुकानों तक पहुंचाएंगे। इस योजना को सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सहमति दे दी है। तीस करोड़ रुपए में बनेगा 800 मीटर लंबा नया flyover. मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में नया flyover बनाया जा रहा है। इसके लिए राज्य सरकार के लोक निर्माण विभाग यानी पीडब्ल्यूडी ने योजना तैयार कर ली है। विभाग का यह प्रस्ताव अब प्रदेश शासन को भेजा गया है, जहां से अनुमति मिलने की उम्मीद है। इसके बाद यह प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। नया प्रस्तावित flyover केंद्र की ही योजना के अंतर्गत बनाया जाएगा। प्रस्तावित flyover आईएसबीटी से गौतम नगर तक बनाया जाएगा। यह करीब आठ सौ मीटर लंबा होगा और इसकी लागत करीब तीस करोड़ रुपए होगी। Poly house, shade net house, plastic mulching पर मिलेगी 50 प्रतिशत subsidy. सरकार की ओर से संरक्षित खेती को प्रोत्साहित किया जा रहा है ताकि किसानों को विपरीत मौसम से होने वाली फसल हानि से बचाया जा सके। संरक्षित खेती की ये पद्धति सब्जियों, फलों की खेती के लिए काफी कारगर मानी जाती है। देश में संरक्षित खेती की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए सरकार poly house, shade net house और plastic mulching निर्माण के लिए subsidy का लाभ किसानों को प्रदान करती है। इसी क्रम में अभी मध्य प्रदेश सरकार राज्य के किसानों को poly house, शेड नेट और plastic mulching के लिए पचास प्रतिशत subsidy का लाभ प्रदान कर रही है। इसके लिए किसानों से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं।
ग्वालियर में अब मासूमों के मुख का दूध भी महँगा। सरकार भले ही महँगाई दर घटने के तमाम दावे करे, लेकिन हकीकत यह है कि बच्चों के मुख से दूध और आम जन की चाय की चुस्की भी अब और महँगी हो गई है। बीती एक साल में अमूल कंपनी ने दूध के दाम तीसरी बार दो रुपए प्रति लीटर बढ़ाए हैं, जबकि साची ने भी दूसरी बार दाम बढ़ाने की तैयारी कर ली है। दूध महँगा होने से दही, लस्सी, पनीर व अन्य दुग्ध उत्पादों के दाम भी और बढ़ जाएँगे। दूध के दामों में बढ़ोतरी तब हुई जब केंद्र सरकार पहले ही पैक्ड फ़ूड और दुग्ध उत्पादों पर पांच फ़ीसदी जीएसटी लागू कर चुकी है। अगले बुधवार से दिल्ली के लिए शुरू होगी एक्सप्रेस ट्रेन। इंदौर से देश की राजधानी दिल्ली के लिए नई एक्सप्रेस ट्रेन चलने जा रही है। ट्रेन का संचालन बुधवार से शुरू होगा और यह सप्ताह में तीन दिन चलेगी। इससे यात्रियों को सुविधा हो जाएगी। अभी दोनों शहरों के बीच में छह ट्रेनें चलती है, जिनमें बारह माह वेटिंग रहती है। इस बात की पुष्टि करते हुए सांसद शंकर लालवानी ने बताया कि पिछले दिनों केंद्रीय रेल मंत्री से मुलाकात की थी, जिसमें जल्द ट्रेन शुरू करने पर सहमति मिली थी। अब अगले सप्ताह से रेलवे ट्रेन शुरू करने जा रही है। गेहूँ चावल बिल्कुल फ्री, अब सैंतीस लाख नए लोगों को भी मुफ़्त मिलेगा अनाज। देश भर में जरूरतमंदों के लिए राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत लोगों को मुफ़्त अनाज दिया जाता है। मध्य प्रदेश में भी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना चलाई जा रही है। प्रदेश में अब खाद्य सुरक्षा योजना में नए लोगों के नाम भी जोड़े जा रहे हैं। विभागीय अधिकारियों के अनुसार योजना की पात्रता सूची में प्रदेश में सैंतीस लाख से ज़्यादा नए हितग्राहियों के नाम जुड़ेंगे। इसके लिए प्रदेश में पंद्रह अक्टूबर तक बाकायदा अभियान चलाया जाएगा। शिक्षकों से इंक्रीमेंट की राशि वसूल कर खातों में जमा करनी होगी। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के सेवानिवृत्त शिक्षकों का ऑडिट विभाग ने इंक्रीमेंट लगा दिया है। यहां तक बढ़ाकर वेतन भी जारी कर दिया है। मगर ऑडिट विभाग ने विश्वविद्यालय के सामने एक शर्त रखी है। उसमें कहा गया है कि उच्च न्यायालय ने यदि शिक्षकों के पक्ष में फैसला नहीं दिया तो विश्वविद्यालय को शिक्षकों से इंक्रीमेंट की राशि वसूल कर खातों में जमा करना होगी। विभाग की तरफ़ से पत्र विश्वविद्यालय को मिल गया है। बदले में जवाब भी लिखकर भेजा गया है। उधर शिक्षकों ने भी शर्त पर सहमति जताई है। शासकीय कार्यालयों में सद्भावना दिवस पर ली कर्मचारियों ने शपथ। इंदौर कलेक्टर कार्यालय में अधिकारियों व कर्मचारियों ने ली सद्भावना दिवस की प्रतिज्ञा। राज्य शासन के निर्देशानुसार सद्भावना दिवस के रूप में मनाया गया। कलेक्ट्रेट कार्यालय में विभागों के अधिकारियों व कलेक्ट्रेट के कर्मचारियों को सद्भावना दिवस की शपथ दिलाई। इस मौके पर संबंधित विभागों के विभाग प्रमुख व अधिकारी भी उपस्थित रहे। इसके साथ ही ज़िले के समस्त शासकीय कार्यालयों में भी लोक सेवकों को शपथ दिलाई गई। सिर्फ़ 50 पैसे प्रति किलो बिक रहा लहसुन। लहसुन के भाव में लगातार गिरावट आ रही है। फ़सल पर सही दाम नहीं मिलने से किसान परेशान है। त्रस्त किसान लहसुन से भरी बोरियाँ नदियों में फेंकने लगे हैं। मध्य प्रदेश के रतलाम में इतने कम भाव में लहसुन बिक रहा है कि किसान फ़सल की लागत तो दूर, मंडी तक लहसुन पहुँचाने का भाड़ा यानी किराया तक भी नहीं निकाल पा रहे हैं।
समय पर चुकाने वाले केसीसी कर्ज पर मिलेगी छूट। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत तीन लाख रुपए तक के कृषि ऋण पर ब्याज दर आमतौर पर नौ प्रतिशत है, लेकिन केंद्र सरकार इसमें दो फीसदी की छूट देती है। अगर आप कर्ज का पैसा समय पर चुकाते हैं तो आपको तीन प्रतिशत की छूट मिलेगी। इस तरह सिर्फ चार फीसदी ब्याज देना होगा। यह सबसे सस्ता कर्ज है, इसलिए खेती, पशुपालन और मछली पालन के काम के लिए साहूकार से पैसे लेने की बजाय केसीसी का लाभ लेना अधिक लाभदायक है। तीन दिन पूरे प्रदेश में भारी बारिश की संभावना। कुछ दिनों की रात के बाद आज से एक बार फिर से जमकर बारिश होने वाली है। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक वैद प्रकाश सिंह की माने तो फिलहाल प्रदेश में तेज बारिश के आसार नहीं है, लेकिन आज रात में बंगाल की खाड़ी से नया सिस्टम बन रहा है जो पूर्वी मध्य प्रदेश से एंट्री करेगा। इस दिन रात में जबलपुर, शहडोल संभाग की तरफ से बारिश शुरू होगी। इसके बाद बीस, इक्कीस और बाईस अगस्त को प्रदेश भर में तेज बारिश की संभावना है। प्रदेश में अब तक तीस दशमलव आठ सात इंच बारिश हो चुकी है। अब तक की सामान्य बारिश पच्चीस दशमलव छह तीन इंच से बीस प्रतिशत ज्यादा है। उधर खंडवा में इंदिरा सागर डैम के बारह गेट छह मीटर ऊंचाई तक खोल दिए गए हैं। कर्मचारी नवनियुक्त शिक्षकों के लिए नवीन तैयारी में सरकार। मध्य प्रदेश सरकार बड़ी तैयारी में है। माना जा रहा है कि शासकीय कर्मचारी सहित शिक्षकों को जल्द बड़ा लाभ मिल सकता है। दरअसल सरकार परिवीक्षा अवधि घटाने पर विचार कर रही है। ऐसा होने की स्थिति में कर्मचारियों सहित स्कूल शिक्षा विभाग और आदिम जाति कल्याण विभाग के नवनियुक्त शिक्षकों को बड़ा लाभ मिलेगा। एमपी के इक्कीस हजार पुजारियों का होगा प्रशिक्षण। एमपी में पुजारियों को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल मध्य प्रदेश में अब पुजारियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। जी हां, इसे लेकर पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर का एक बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि एमपी में अब मंदिरों में पुजारियों का प्रशिक्षण होगा। संस्कृति मंत्री द्वारा जो जानकारी दी गई है उसके अनुसार एमपी में इक्कीस हजार पुजारियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। भोपाल में ये प्रशिक्षण होगा। करोड़ों रुपए के आसामी हैं मध्य प्रदेश के अधिकारी कर्मचारी। मध्य प्रदेश में कई अधिकारी कर्मचारी करोड़ों रुपए के आसामी हैं। राज्य आर्थिक अपराध अन्वेषण इकाई की छापेमार कार्रवाई में यह बात सामने आ रही है। वर्ष 2021-22 में ऐसे 30 अधिकारियों के विरुद्ध अब तक कार्रवाई हो चुकी है। जबलपुर में क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी संतोष पाल के शताब्दीपुरम स्थित घर पर छापा मारा। इसमें करोड़ों रुपए की संपत्ति का पता चला है। भोपाल आएंगे अभिनेता गोविंदा, मटकी फोड़ प्रतियोगिता में होंगे शामिल। जन्माष्टमी के मौके पर मटकी फोड़ आयोजनों की धूम रहती है। राजधानी में भी जगह जगह मटकी फोड़ प्रतियोगिताओं की तैयारियां शुरू हो गई हैं। जन्माष्टमी के अगले दिन यानी शनिवार 20 अगस्त को भगत सिंह चौराहा करोंद में शाम सात बजे एक मटकी फोड़ प्रतियोगिता होगी, जिसमें बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा शामिल होंगे। यह आयोजन श्री कृष्ण जन्माष्टमी उत्सव समिति द्वारा किया जा रहा है। वर्षा काल में भी छतों से बिजली बनाने उपभोक्ताओं की रुचि। शहर का सुदामा नगर हो, महालक्ष्मी नगर हो या फिर राजेंद्र नगर, सौर ऊर्जा के लिए छतों का उपयोग करने वालों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। शहर में वर्षा काल के दौरान ही 140 और कंपनी क्षेत्र में 200 उपभोक्ताओं ने इस कार्य में रुचि लेकर छतों पर इस समय पैनल्स लगाई है। यह ग्रीन एनर्जी की दिशा में भी बहुत ही सकारात्मक कदम है।
रीवा में जनपद सीईओ को धमकाने के मामले में भाजपा ने मंडल अध्यक्ष को हटाया। रीवा की सिरमौर जनपद पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एस के मिश्रा को धमकाने के मामले में भाजपा ने बनकुइया मंडल अध्यक्ष मनीष शुक्ला उर्फ सिद्धू को पद मुक्त कर छह वर्ष के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया है। वहीं इस मामले में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने विधायक के पी त्रिपाठी को तलब किया है। उन्होंने फोन पर त्रिपाठी से बात करके पूरी घटना को लेकर नाराजगी जताई। साथ ही जिला इकाई को मिश्रा के साथ मारपीट वाले पदाधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए कहा गया है। मध्य प्रदेश केंद्रीय विद्यालय राजगढ़ भर्ती 2022 अंतिम तिथि नजदीक। मध्य प्रदेश के केंद्रीय विद्यालय में भर्ती के लिए आवेदकों से ऑनलाइन फॉर्म स्वीकार किए जा रहे हैं। केंद्रीय विद्यालय राजगढ़ मध्य प्रदेश में सत्र 2022-23 के लिए संविदा शिक्षकों और अन्य कई पदों पर भर्ती के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है। केंद्रीय विद्यालय राजगढ़ में इंटरव्यू के माध्यम से योग्य उम्मीदवारों की भर्ती की जाएगी। इसके तहत staff nurse, trained graduate teachers, post graduate teacher, primary teacher, career guidance और काउंसलर, योग शिक्षक और सब स्टाफ की नियुक्ति की जाएगी। kamalnath की घेराबंदी के लिए बीजेपी ने गिरिराज को उतारा मैदान में। मध्य प्रदेश में कांग्रेस के कद्दावर नेता और पूर्व सीएम kamalnath की घेराबंदी को लेकर बीजेपी ने चुनाव से पहले अपना नया एक्शन प्लान तैयार करते हुए हिंदूवादी नेता और ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह को छिंदवाड़ा का प्रभारी बनाकर सबको चौंका दिया है। जिस जामसावली मंदिर से फायर ब्रांड नेत्री उमा भारती ने मध्य प्रदेश से 10 साल की दिग्विजय सिंह सरकार को बेदखल किया था, उसी जामसावली मंदिर से गिरिराज सिंह भी छिंदवाड़ा का प्रभार लेकर तीन दिन जिले में गुजारेंगे और अपनी रणनीति तैयार करेंगे। भारत ने जिम्बाब्वे को 10 विकेट से हराया। पहले वनडे इंटरनेशनल में भारत ने जिम्बाब्वे को 10 विकेट से हरा दिया है। हरारे स्पोर्ट्स क्लब के मैदान पर खेले गए तीन मैचों की सीरीज का यह पहला वनडे मैच था। भारत के सामने 190 रनों का लक्ष्य था, जो कि भारत ने बिना किसी विकेट के 31 ओवर में ही हासिल कर लिया। खेले गए इस मैच में भारत की तरफ से शिखर धवन और शुभमन गिल के शानदार प्रदर्शन ने इस जीत में बड़ा योगदान दिया है। इन्होंने शानदार अर्धशतकीय पारी खेली। शिखर धवन ने इक्यासी रन और शुभमन गिल ने बयासी रन बनाए हैं। सिटीजन्स को रेल टिकट में फिर मिलेगी छूट। रेल यात्रा करने वालों के लिए जरूरी खबर है। भारतीय रेलवे ने कोरोना काल के समय बंद हुए सीनियर सिटीजन और खिलाड़ियों समेत दूसरे कैटेगरी के यात्रियों को रियायती टिकट की सेवा फिर से शुरू करने पर सरकार प्लान कर रही है। दरअसल आलोचनाओं के बाद रेलवे वरिष्ठ नागरिकों के लिए रियायतें बहाल करने पर विचार कर रहा है, लेकिन संभव है यह केवल सामान्य और शयनयान श्रेणी के लिए हो। पुलिस में महिलाओं की संख्या कम, पीएम की भी नहीं सुनती एमपी सरकार। लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नारी शक्ति के सम्मान के साथ ही पुलिस में उनके योगदान को रेखांकित किया, लेकिन प्रदेश में हालात इससे उलट हैं। यहाँ राज्य सरकार केंद्रीय गृह मंत्रालय की एडवाइजरी नहीं मान रही है। मध्य प्रदेश पुलिस में महिलाओं का प्रतिनिधित्व महिला सशक्तिकरण के दावों को झुटला रहा है। तय तैंतीस फीसदी के मुकाबले यहाँ महिला पुलिस बल छह दशमलव शून्य तीन प्रतिशत ही है। ज्यादा परेशानी थाने में आने वाली महिलाओं को होती है। ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।